गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि Pigtail Catheter कैसे रिमूव करते हैं। ये 35 ईयर ओल्ड मेल है जिसको कि राइट साइड प्लूरल इफ्यूजन था, अब वो ड्रेन हो चुका है। अब इसमें हम लोग Pigtail Catheter निकाल देंगे। चलिए अब इसका Live Procedure देखते हैं।
सबसे पहले हम लोग ड्रेसिंग लूज़ करने के लिए सेवलॉन या कोई भी लिक्विड यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि सैनिटाइज़र। उसके बाद में ड्रेसिंग निकाल देंगे और उसको लेयर बाय लेयर निकाल के Pigtail Catheter से बाहर निकाल देंगे। उसके बाद में हम लोग ग्लव्स चेंज कर लेते हैं क्योंकि ग्लव्स हमारे सॉयल हो जाते हैं। उसके बाद इस पूरे एरिया को स्टरलाइज करना है chlorhexidine plus seventy percent alcohol first clean कर लेंगे। उसके बाद में टेन परसेंट प्रोविडोन आयोडीन से अच्छे से स्टरलाइज कर लेंगे और उसके बाद में एक ड्राई गॉस पीस या फिर अल्कोहल स्वैब से अच्छे से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि इसके ऊपर बैंडेज नहीं चिपकेगी, इसलिए हमें साफ़ करना ज़रूरी है। इसमें सूचर्स नहीं होते हैं, इसलिए सूचर काटने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम दो गॉज पीस ले लेंगे और एक बॉल की तरह उसको फोल्ड कर लेंगे और इस पर टेन परसेंट प्रोविडोन आयोडीन लगा लेंगे, बस थोड़ा सा लगाएंगे। उसके बाद, बाद पेशेंट से कहेंगे कि डीप इंस्पायर करे फिर एक्सपायर करे। जब डीप एक्सपायर करेगा उस टाइम पे ये बॉल उस पर रखकर और ज़ोर से खींच देंगे, जिससे कि पिगटेल बाहर आ जाएगी। इसके बाद में डायनाप्लास्ट से अच्छे से चिपका देंगे, दो डायनाप्लास्ट से अच्छे से कवर कर देते ताकि हवा अंदर ना जाए।
तो फ्रेंड्स, ये एक इजी प्रोसीजर है जो सबको आना चाहिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिए। अगर ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में। Thank you very much.